हे एवरीवन, आज हम देखेंगे stannum met medicine को allenskeynotes से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। stannum metallicum एक मिनरल किंगडम की रेमेडी है जिसको हम लोग टीन बोलते हैं, ये एक एलिमेंट है। तो मेंटल जनरल्स देखते हैं। एक्सट्रीम एग्जॉशन ऑफ माइंड, ठीक है। अब क्या हो गया, जो पर्सन है उसके मेंटली क्या पर्सन है, बहुत ज़्यादा एग्जॉशन हो गया, बहुत ज़्यादा थक गया है। Sad despondent feeling like a crying all the time, ठीक है। अब इतनी ज़्यादा सैडनेस हो गई कि ऑल टाइम पे क्या करता है, वो रोना चाहता है, but crying make her worse, ठीक है। जैसे ही वो रो रोएगा, उसकी फीलिंग्स को अगर वो एक्सप्रेस करेगा, रो रोएगा तो उसको क्या होगी, उतनी ही ज़्यादा सफरिंग्स होगी। तो नेट्राम्यूर, पल्सेटिला और सीपिया में भी रेमेडीज़ है जिसमें कंसोलेशन, नेट्राम्यूर में कंसोलेशन एग्रावेशन होता है, पल्सेटिला में एमोलरेशन होता है, सीपिया में भी एग्रावेशन होता है। तो ये रेमेडीज़ भी क्या है, वीपिंग के लिए फेमस है। वही stannum met में भी हमको क्राइंग ऑल the time देखने को मिलती है, बट जब भी रोता है तो उसकी सफरिंग्स को और बढ़ाता है। फैंट एंड वीक, इतनी ज़्यादा वीकनेस कि वो बेहोश हो जाता है, specially when going to down stair, जैसे ही नीचे सीढ़ियों के नीचे जाएगा, नीचे उतरेगा तो उसको फैंटनिंग हो जाती है। Can go up well enough, लेकिन सीढ़ियाँ चढ़ने की बात है तब तो stannum met आराम से चढ़ लेगा, जब वहीं अगर उतरने की बात आएगी तो उसको फैटनेस और वीकनेस देखने को मिलती है। बोरेक्स में भी डाउनवर्ड मोशन से बहुत ज़्यादा उसको दिक्कत होती है और वहीं कैलकेरिया का आपको क्या अपवर्ड मोशन से दिक्कत होती है। फिजिकल जनरल्स की अगर बात करते हैं तो while dressing in a morning has a sit down several time to rest, ठीक है। जैसे कि सुबह हम लोग ऑफिस के लिए जाते हैं तो हम लोग हमारा ड्रेसअप करते हैं, तो उसमें अगर स्टेनम का पर्सन है तो इतनी ज़्यादा वीकनेस है कि रेडी होते होते उसको बहुत बार बैठना पड़ता है, रेस्ट लेना पड़ता है। स्वेट माउडली मस्टी ऑर्डर हमको देखने को मिलती है जो कि फंगल फंगस टाइप की ऑर्डर होती है। After four A M, four A M के बाद उसको जो स्वेटिंग में इतनी गंदी बदबू आती है। Every morning on neck, sorry on neck forenoon, ठीक है, सुबह सुबह आती है उसको स्वेटिंग्स, नेक पे आती है, फोरहेड पे आती है, और जो ये स्वेटिंग है वो भी बहुत ज़्यादा डेबिलिटेटिंग होती है। बट जो पर्सन है उसको बहुत ज़्यादा क्या वीकनेस फील होती है, स्वेटिंग हो रही है फिर भी। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे जीआईटी सिम्टम को। तो जीआईटी में हमको सिंकिंग फीलिंग होती है, empty all gone sensation in stomach, ठीक है, स्टमक में वीकनेस फील होती है, उसके कारण हमको सिंकिंग एम्प्टी फीलिंग आती है। चिलीडोनियम, फॉस्फोरस, सीपिया में भी हमको एम्प्टी फीलिंग इन स्टमक देखने को मिलती है। कोलिक जो है वो एमुलेटेड होता है हार्ड प्रेशर से और by lying on abdomen across knee और शोल्डर, ठीक है, ऐसे एब्डोमेन पे सोना और जो नी है उनको शोल्डर तक ले आने में उसको क्या एमुलेशन मिलता है। कोलोसिन में भी बेंडिंग फॉरवर्ड या डबल अप से एमुलेशन मिलता है। इसमें हमको लुम्ब्रिकाई पासेस वॉर्म, ठीक है, छोटे छोटे वॉर्म्स हमको देखने को मिलेंगे, लुम्ब्रिकल्स देखने को मिलेंगे जब भी ये पोटी पास करेगा। Nausea and vomiting in the morning from the order of cooking food, अगर कोई से भी फूड कुकिंग हो रहा है उसके कारण उसको नोजिया एंड वॉमिटिंग हो रहा है तो स्टैनम मेट मेडिसिन है। आर्सेनिक कॉल्चिकम में भी हमको ये देखने को मिलता है कि नोजिया और वॉमिटिंग होती है उसको कुकिंग फूड से। फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम की बात करें तो मेंसेस जो होते हैं स्टैनम के बहुत जल्दी आते हैं, टू अर्ली आते हैं और टू प्रोफ्यूज रहते हैं। साथ में मेंटल्स के साथ में, मेंसेस के साथ में जो मेंटल्स है उसमें हमको सैडनेस देखने को मिलेगी बिफोर मेंसेस, पेन देखने को मिलेगा मेलार बोन्स में ड्यूरिंग मेंसेस। मेंसेस के टाइम जो बोन्स है फेशियल बोन्स उसमें दर्द देखने को मिलेगा, वही मेंटल सैडनेस बिफोर मेंसेस देखने को मिलेगी। ल्यूकोरिया की अगर बात करते हैं तो बहुत ज़्यादा डेबिलिटी और वीकनेस देखने को मिलती है हमको ल्यूकोरिया के टाइम पे, ठीक है। प्रोसीड फ्रॉम द चेस्ट, उसको ऐसा लगता है कि ल्यूकोरिया कहाँ से चेस्ट से प्रोसीड हो रहा है। अगर एब्डोमेन और पेल्विस से उसको सेंसेशन आ रहा है तो remedy is a phosphorus from abdomen and pelvis से अगर उसको सेंसेशन आ रहा है कि ल्यूकोरिया वहाँ से प्रोसीड हो रहा है, वीकनेस वहाँ से हो रही है, तो sepia is remedy. Prolapse uterus की ये भी बहुत ही अच्छी रेमेडी है। स्टूल के टाइम में हमको यूट्रस प्रोलेप्स की कंप्लेन देखने को मिलती है। अगर डायरिया के साथ अगर प्रोलेप्स है स्पेसिफिकली तो podophyllum is a remedy. So very weak she drop into chair instead of the sitting down, ठीक है। जब भी अगर चेयर पे बैठने की बात होगी तो उसको इतनी ज़्यादा वीकनेस है कि वो उस पर क्या हो जाती है, ड्रॉप डाउन हो जाती है। रेस्पिरेटरी सिस्टम की अगर बात करते हैं तो बहुत ज़्यादा चेस्ट में वीकनेस होती है जो कि एग्रावेटेड होती है टॉकिंग से, लॉफिंग से, reading aloud, singing, so weak unable to talk, इतनी ज़्यादा उसको चेस्ट में वीकनेस है कि वो बात भी नहीं कर पाता है। कफ की अगर बात करें स्टेनम की, इसके रेस्पिरेटरी सिम्टम बहुत इंपॉर्टेंट है। Deep hollow shattering strangling type के हमको कफ देखने को मिलेगा। Concussive in a paroxysm of the three, तीन बार खांसे <coughs> इस टाइप का, अगर दो पैरोक्सिम्स में है तो merc sol is a remedy. Dry while in a bed, ठीक है, ड्राई कफ देखने को मिलेगा, बेड में रहेगा तब, और इवनिंग के टाइम पे भी उसको एग्रावेशन होता है कफ में, एम्प्टी सेंसेशन चेस्ट में देखने को मिलता है। एक्सपेक्टोरेशन अगर निकलेगा बलगम तो वो प्रोफ्यूज होगा, white of egg, egg white जो रहता है ट्रांसपेरेंस उस टाइप का, और टेस्ट में स्वीटी सॉल्टी हो सकता है। काली आयोडम और सीपिया का भी जो एक्सपेक्टोरेशन होता है वो स्वीटी सॉल्टी रहता है। सार पुट्रीड मस्टी भी हो सकता है और कलर में येलो ग्रीन पस देखने को मिल सकता है। अगर बहुत ज़्यादा हैवी ग्रीन कलर का है और सॉल्टी टेस्ट है तो काली आयोडम जो रेमेडी रहेगी। और ड्यूरिंग द डे टाइम में स्टेनम मेट को कफ आता है, एक्सपेक्टोरेशन आता है और रात में ड्राई कफ होता है। हॉर्सनेस की अगर बात करते हैं तो डीप हस्की हॉलो वॉइस हो जाती है उसकी, जो कि relieve for the time by coughing, और जब भी एक्सपेक्टोरेशन करा, कफ करा, तो उसकी जो हॉर्सनेस है, जो गले में भारीपन है, वो क्या होता है, उसका रिलीव होता है। एक्सट्रीमिटीज़ और नर्वस सिस्टम की अगर हम बात करें तो वह सिंगिंग और using the voice, aching and weakness in a deltoid and arms, ठीक है, जब भी वो सिंगिंग करेगा या अपनी वॉइस को यूज़ करेगा तो उसको एकिंग और वीकनेस कहाँ फील होगी, शोल्डर में जो अपनी डेल्टोइड मसल है वहाँ पे, और जो अपनी आर्म्स है उसमें। नर्वस सिस्टम की अगर बात करते हैं तो हमको हेडेक और न्यूरेल्जिया देखने को मिलता है। तो पेन कहाँ से स्टार्ट होता है, पेन बिगन लाइटली, पहले धीरे धीरे होगा, फिर इंक्रीज होगा ग्रेजुअली, हाईएस्ट पॉइंट पे जाएगा, देन धीरे धीरे डिक्लाइन होगा, ठीक है। यही symptom gradually increase and gradually decrease symptom हमको प्लेटिना में भी देखने को मिलता है। मॉडलिटीज़ की अगर हम बात करते हैं तो एग्रावेशन हमको पता ही है, लाफिंग से, singing, talking, using a voice, lying on a right side, ठीक है। ड्रिंकिंग एनीथिंग वार्म, जब भी कोई वार्म चीज़ें खाएगा तो उसको एग्रावेट होंगी। वहीं अगर कोल्ड ड्रिंक्स है तो स्पोंजिया रेमेडी है, हेपरसल्फ रेमेडी है, एकोनाइट है, बहुत सारी रेमेडीज़ है। एमोलिरेशन अगर हम देखेंगे तो कफिंग और एक्सपेक्टोरेशन से उसको रिलीव हो जाती है, हॉर्सनेस और हार्ट प्रेशर से। हार्ट प्रेशर से कॉलोसिंथ रेमेडी को भी एमोलिरेशन हमको देखने को मिलता है। जो स्टैनम मैट की रेमेडी कॉम्प्लीमेंट्री है पल्सेटिला, ठीक है। स्टैनम फॉलो करता है, आप कॉस्टिकम के बाद दे सकते हो, और followed by calcarea, phosphorus, silicea, sulphur और ट्यूबरकुलिनम। इन सब रेमेडीज़ के बाद भी आप कैल्के सॉरी स्टैनम दे सकते हो और स्टैनम के बाद ये सारी रेमेडीज़ भी प्रिस्क्राइब कर सकते हो। तो ये थी remedy stannum met from allenskeynote materia medica. I hope आपके लिए लेक्चर हेल्पफुल है। Thank you for watching.